ओम शांति। आज 21 मई 2017 बाप दादा के अव्यक्त रूप के चले हुए मधुर महावाक्यों पर आइए मनन और चिंतन करें। हमने प्रातः क्लास में इन महावाक्यों को सुना और मीठे बाबा ने हम सब आत्माओं को कितना भाग्यशाली बना दिया, हमारे भाग्य का एहसास कराया और उसका आधार बताया बाबा ने, वो है त्याग। ये मुरली ओरिजिनल एक चार बयासी की है। बाबा बोले कि ब्रह्मा कुमार कुमारी तो सब कहलाते हैं, लेकिन ब्रह्मा कुमार कुमारियों में से ही कोई माला का नंबर वन दाना बना, कोई लास्ट दाना बना, लेकिन हैं दोनों ही ब्रह्मा कुमार और कुमारी, हैं वही फैमिली, लेकिन पढ़ाई में, व्यवहार में कोई नंबर वन हो जाता और कोई लास्ट।
ये तो बाबा ने ऊंची स्थिति बताई है ब्राह्मणों की। ये माला में तो है कम से कम। और बाबा ने ये राज भी बताया कि माला में भी मोती एक जैसे होते हैं, लेकिन वो भी नंबर वाइज होते हैं। कोई फर्स्ट पुराया जाता है, कोई लास्ट पुराया जाता है। लेकिन बाबा कहते हैं मालाएं कितने प्रकार की हैं। एक तो राज अधिकारियों की माला है 108 की, और एक फिर रॉयल फैमिली की माला है 16,108 की। फिर उसके बाद कहते हैं 9 लाख की माला है। फिर अंत के देवी देवताओं की तो कहते हैं 33 करोड़ देवी देवता हिंदुओं के थे। तो मैं सब भी ब्रह्मा कुमार कुमारी ही हैं, कोई भी ब्रह्मा कुमार कुमारी बने बिना तो स्वर्ग का में जा ही नहीं सकता। परंतु कोई सतयुग की याद में देवी देवता महाराजन के रूप में आए, कोई त्रेता के अंत में भी साधारण प्रजा के रूप में आए, दास दासी के रूप में भी आए। फर्क कैसे पड़ गया? तो इस मुरली में बाबा ने वो स्पष्ट किया।
बाबा कहते हैं कि इसका आधार है त्याग,
त्याग, हम्म,
त्याग से ही भाग्य। श्रेष्ठ भाग्य की लकीर खींचने का आधार है श्रेष्ठ संकल्प और श्रेष्ठ कर्म।
हम्म, हम्म,
चाहे ट्रस्टी आत्मा हो, चाहे सेवाधारी आत्मा हो, दोनों ही इसी आधार द्वारा नंबर ले सकते हैं।
अब बाबा कहते इसमें कोई फर्क नहीं है कि चाहे तुम अपने गृहस्थ व्यवहार परिवार में रहकर, शुद्ध प्रवृत्ति में रहकर ट्रस्टी बन के बाबा के ये सब परमात्मा तेरा ही है, पुरुषार्थ कर रहे हो, चाहे तुम सेवादारी बनकर पूरा लाइफ अपनी देखकर यज्ञ में सेवादारी बन रहे हो, दोनों के लिए ही इक्वल चांस है, लेकिन उसका आधार है त्याग। बाबा कहते त्याग सबने किया है, अगर त्याग ना करते तो ब्रह्मा कुमार कुमारी बनते नहीं। लेकिन त्याग की गहराई क्या है, त्याग की असली परिभाषा क्या है, वो बाबा ने स्पष्ट की है ताकि हम अपना नंबर चेंज कर सकें।
बाबा ने कहा है कि जन्मते ही बाप दादा सबको एक जैसा श्रेष्ठ भाग्यवान भव का वरदान कहो व भाग्य की प्रॉपर्टी कहो, एक जैसी देते हैं।
हाँ।
सब बच्चों को एक जैसा टाइटल देते हैं।
हम्म।
सिक्की लदे बच्चे, लाडले बच्चे, कोई को सिक्की लदे, कोई को न सिक्की लदे नहीं कहते हैं।
हाँ, यानी बाबा बता रहा है कि मेरी तरफ से सबको बराबर का इनहेरिटेंस, बराबर के अधिकार, बराबर की अपॉर्चुनिटी मिलती है। हम्म।
बाबा ने कहा ना, ऐसे नहीं सेवाधारियों को दस पदम तो दूसरे को दो देता हूँ, ऐसे नहीं है।
हाँ, हाँ, ना। हाँ, पद्मा पदम मैंने पद्मा पदम।
बाबा ने कहा लेकिन अंतर क्यों पड़ता है?
हम्म।
धारणा स्वरूप में नंबरवार हो, और उसकी डेप्थ बाबा ने सुनाई है।
हम्म। अगर आप किसी को कुछ दे भी दो, उसने धारण कितना किया।
हम्म।
मान लो किसी को आपने बहुत ही पौष्टिक भोजन खिलाया, ठीक है, उससे ज़्यादा पौष्टिक भोजन हो ही नहीं सकता, पर उस व्यक्ति ने धारण कितना किया, उसका हाजमा कितना ठीक था और उसको उसकी अपनी शक्ति में कितना परिवर्तित किया। अगर हाजमे में ज़रा मासा भी नुक्स होगा तो उतना ही धारण कर पाएगा जितना उसका हाजमा है, और अगर हाजमा बिल्कुल बिगड़ा हुआ होगा तो कई लोगों को तो पौष्टिक भोजन भी नुकसान कर जाता है। इसलिए भगवान कहता है धारणा का अर्थ है उसको आपने जीवन में कितना लाया, अनुभव में कितना लाया।
तो बाबा बोले हैं कि धारणा स्वरूप में नंबरवार हो, कोई सर्वगुण संपन्न बने हैं, कोई गुण संपन्न बने हैं, कोई सदा धारणा स्वरूप है,
हम्म। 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 हम्म।
कोई कभी धारणा स्वरूप कभी डगमग स्वरूप है।
हाँ।
एक गुण को धारण करेंगे तो दूसरा समय पर कर्तव्य में ले नहीं सकेंगे।
हाँ। हाँ।
जैसे एक ही समय पर सहन शक्ति भी चाहिए, साथ साथ समाने की शक्ति भी चाहिए।
हम्म।
अगर एक शक्ति व एक सहनशीलता के गुण को धारण कर लेंगे और समाने की शक्ति व गुण को साथ साथ यूज नहीं कर सकेंगे, कहेंगे इतना सहन तो किया ना।
हम्म। देखो बाबा कहता है सहन करके समा लिया तो सहन दोनों शक्तियां बराबर काम करती हैं। उसके बाद सहन करने की आवश्यकता भी नहीं रहेगी और वो बात ख़त्म हो गई। लेकिन सहन शक्ति धारण कर रहे हैं तो फिर मुख से क्या निकलता है? देखो इतना तो मैंने सहन किया, मैं कितना सहन कर रहा हूँ। तो बाबा कहते हैं शक्ति है या कमज़ोरी है? आपकी शक्ति ही आपकी कमज़ोरी बन गई,
नहीं, शक्ति कमजोरी कैसे बन गई?
क्योंकि आपने समाने की शक्ति रखी नहीं। आपने, आप कमज़ोर हो रहे हैं शरीर से और कह रहे हैं देखो मैं कितना पौष्टिक भोजन खा रहा हूँ, नाश्ता भी मेरा पौष्टिक है, लंच भी मेरा पौष्टिक है, डिनर भी मेरा पौष्टिक है, लेकिन उससे अंदर ताकत क्यों नहीं आ रही? क्योंकि समाने की शक्ति नहीं है। पौष्टिक भोजन तो खाया, डाइजेस्ट कितना हुआ? अगर पौष्टिक भोजन खाया वो निकल गया, डाइजेस्ट हुआ ही नहीं, तो फिर क्या कहेंगे? हर एक को यही कहेंगे देखो भी मैं तो बहुत अच्छा भोजन कर रहा हूँ, मैं तो ज्ञान मेरे से सुन लो, मेरे से हर बात अच्छी तरह स्पष्टीकरण ले लो। तो कहने का भाव ये, अकेली सहन शक्ति रखोगे तो मुंह से निकलेगा कि मैं सहन कर रहा हूँ। अगर सहन शक्ति के साथ समाने की शक्ति होगी तो धारणा से सहन करके संभालोगे, फिर मुख से नहीं निकलेगा मैंने देखो कितना सहन करना पड़ता है, मुझे जितना सहन करना पड़ रहा है और किसी को पड़ ही नहीं रहा। यह क्वेश्चन पैदा होगा मुझे ही क्यों सहन करना पड़ता है? कमज़ोरी हो गई ना।
ये बाबा ने कहा,
एक विशेषता को वर्णन कर रहे हैं, जैसे किसी के पास धन बहुत है, वो यज्ञ में धन लगा रहा है, अच्छा, लेकिन उसकी बाकी धारणाएं ठीक नहीं है। अब वो कहेगा मैं इतना धन लगा रहा हूँ फिर भी देखो मेरे को खुशी नहीं है। कमज़ोरी हो गई ना, है शक्ति, लेकिन उस शक्ति का बैलेंस्ड और प्रॉपर यूज़ बाकी शक्तियों के साथ मिलाकर नहीं किया, ज्ञान धन धारण नहीं किया, तो फिर क्या होगा?
इसमें बाबा ने कहा है कि देखो मैंने ये किया, सहन किया, ये कमाल ज़रूर की, लेकिन कमाल का वर्णन कर कमाल को धमाल में चेंज कर लिया।
हम्म, हम्म, हाँ, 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 बाबा ने उसका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ सारा। हाँ,
क्योंकि वर्णन करने से एक तो देह अभिमान और दूसरा पर चिंतन, दोनों ही स्वरूप कर्म में आ जाते हैं।
हाँ, दो अवगुण आ गए साथ में, हैं, देह अभिमान आ गया और साथ परचिंतन आ गया।
इसी प्रकार से एक गुण को धारण किया, दूसरे को नहीं किया, जो धारणा स्वरूप होना चाहिए वो नहीं बन पाते।
हम्म, हम्म,
इस कारण मिले हुए खजाने को सदा धारण नहीं कर सकते, संभाल नहीं सकते।
हम्म,
संभाला नहीं अर्थात गंवा दिया। कोई संभालता है, कोई गंवा देता है।
हम्म, ठीक है ना। तो बाबा ने अब कारण बताया कि मिल सबको अथा रहा है, बराबर मिल रहा है, फिर नंबर क्यों बन रहे हैं?
बाबा कहते हैं इसमें भी सेवा तो सभी करते ही हो, लेकिन सेवा कैसे करनी है?
हम्म,
सच्चे दिल से, लगन से सेवा करना, सेवाधारी बन करके सेवा करना, इसमें अंतर हो जाता है।
हम्म। हाँ।
कोई सच्चे दिल से सेवा करते, कोई दिमाग के आधार पर सेवा करते, अंतर तो होगा ना।
हम्म। हाँ, सच्चे दिल से सेवाधारी, सच्चा सेवाधारी, वो ना समय देखेगा, ना स्थान देखेगा, ना ये कहेगा ये मेरी ड्यूटी है, मेरी ड्यूटी नहीं है, ये सेवा मेरे लायक नहीं है, वो सेवा करेगा। वो हो गया सच्चे दिल से सेवाधारी। जो दिमाग से करेगा वो कहेगा ये काम तो मेरा नहीं है, दूसरे से करा लो, मेरा सेवा का टाइम पूरा हो गया, तुम देर से आए हो, इत्यादि इत्यादि। यहाँ भी ऐसा होता है। हमको बताते हैं कि हम किसी डिपार्टमेंट में जाते हैं, वो कहते हैं भाई हमारा तो अब टाइम पूरा हो गया, कल आना। अब बाबा कहते हैं सेवाधारी तो हैं, लेकिन उस तरह के सेवाधारी तो नहीं है कि लेट आने वाले को भी संतुष्ट करें। दुनिया में भी दुकानदार शटर बंद कर रहा होता है, कोई कस्टमर आ जाता है तो ये नहीं कहता कल आना, कहता है लो भाई कुछ अपना प्रॉफिट देखता है। यहाँ गुप्त आमदनी को देखते ही नहीं, कमाई को देखते ही नहीं।
तो बाबा कहते हैं दिल से सेवा करने वाला दिलाराम का बनेगा, दिमाग द्वारा सेवा करने वाला सिर्फ बोलना बुलवाना सिखाएगा, वो मनन करता वो वर्णन करता।
हाँ। हाँ। हाँ।
एक है सेवाधारी बन सेवा करने वाले, दूसरे नामधारी बन के सेवा करने वाले।
हाँ। हाँ, फर्क पड़ गया ना कि पहले सेवा की, फिर उसका वर्णन किया, फिर दूसरों को भी कहा मैं ये सेवा मैं ही कर सकता हूँ, और ये ध्यान रखेंगे कि ये सेवा मेरे पास ही रहे। उनको इतना अपने लिए इनसिक्योरिटी फील होगी कि जैसे मेरी ये सेवा चलेगी तो मेरे प्राण ही चले गए। अब भगवान कहता है कि इस तरह के बुद्धि से यूज़ करने वाले सेवाधारी क्या होगा, नामधारी, उनका नाम भी पड़ जाएगा, ये अच्छा वो है, ये अच्छा ये है। लेकिन अच्छा बीके है, अच्छा ऑलराउंडर है, दिलाराम के दिल पे तो नहीं चढ़ा ना। दिल से सेवा करने वाला दिलाराम का, दिमाग से सेवा करने वाला फिर अभिमान में जाता है।
बाबा ने कहा नामधारी बनने वाले सेवाधारी उसी समय नामाचार को पाएंगे।
हाँ, उनको महिमा हो जाएगी। हाँ हाँ हाँ।
बहुत अच्छा सुनाया, बहुत अच्छा बोला, लेकिन प्राप्ति के फल की अनुभूति नहीं करा सकेंगे।
हाँ।
तो अंतर हो गया ना। ऐसे एक है लगन से सेवा करना, एक है ड्यूटी के प्रमाण सेवा करना।
हम्म। हम्म।
लगन वाले हर आत्मा की लगन लगाने के बिना रह नहीं सकेंगे।
हाँ।
ड्यूटी वाला अपना काम पूरा कर लेगा, सप्ताह कोर्स करा लेगा, योग शिविर करा लेगा, धारणा शिविर भी करा लेगा, मुरली सुनाने तक भी पहुंचा लेगा, लेकिन आत्मा की लगन लग जाए इसकी जिम्मेवारी अपनी नहीं समझेंगे।
हम्म। हाँ। वो समझे कि बस मैंने अपनी ड्यूटी कर दी, तुझे रास्ता बता दिया, अब तू जाने तेरा काम जाने।
बाबा ने बहुत अच्छा कहा है, कोर्स के ऊपर कोर्स करा लेंगे लेकिन आत्मा में फोर्स नहीं भर सकेंगे।
हाँ हाँ हाँ, वो भी करा ले। हाँ, बड़ी बात है।
कोर्स और फोर्स में अंतर तो हो गया ना, वो थियोरेटिकल हो गया।
हाँ बिल्कुल। उसको उन्होंने काबिल बना दिया डायरेक्ट परमात्मा से योग लगाकर अपनी मंजिल पर पहुंचने के।
हम्म,
इन्होंने अच्छी तरह रास्ता दिखा दिया, दो बार, तीन बार, चार बार समझा दिया, भाई ये रास्ता है, आगे तू जान। तो फर्क पड़ गया ना कि मेरी ड्यूटी, ड्यूटी समझ कर बाबा ने कहा मेरी ड्यूटी कोर्स कराने की है, मैंने अच्छी तरह से कोर्स करा लिया, लेकिन कोर्स से जो फोर्स भरना चाहिए ना खुद में है ना दूसरे में डाल सकते।
हम्म।
सब बच्चों की बाबा रिजल्ट देख के कैसे वर्णन करता है कि हर एक को दिल को फील हो कि मैं नामधारी हूँ या मैं कामधारी हूँ, असली दिल का हूँ, मैं लगन वाला हूँ या मैं ड्यूटी करने वाला हूँ।
लेकिन ये नियम है कि सेवा की लगन वाला ही लगन लगा सकता है,
हम्म, जिसकी लगन लगी होगी वही लगवाएगा ना।
इसलिए दो प्रकार की माला बन गई और माला में भी नंबर बन गए।
हम्म, हाँ,
समझा नंबर क्यों है?
हम्म,
बाबा कहते हैं बाप दादा त्याग के भाग्य को देख रहे थे, त्याग की भी लीला अपरम अपार है।
हम्म, हम्म,
फिर याद प्यार है, ऐसे श्रेष्ठ तकदीरवान सदा श्रेष्ठ संकल्प श्रेष्ठ कर्म द्वारा भाग्य की लकीर बढ़ाते रहने वाले, सदा सच्चे सेवाधारी, सदा सर्व गुणों सर्व शक्तियों को जीवन में लाने वाले, हर आत्मा को प्रत्यक्ष फल अर्थात प्राप्ति स्वरूप बनाने वाले, ऐसे श्रेष्ठ त्यागी और श्रेष्ठ भागी सदा बाप द्वारा मिले हुए अधिकार को, खजाने को संभालने और बढ़ाने वाले, ऐसे धारणा स्वरूप सदा सेवाधारी बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते।
हम्म, हम्म,
फिर बाबा ने पार्टियों के साथ मुलाकात जो की है उसमें बहुत अच्छी बातें आई हैं। ब्राह्मण सो फरिश्ता, फरिश्ता सो देवता, ये लक्ष्य सदा स्मृति में रखो। कहते सदा बुद्धि द्वारा ऊपर की स्टेज पर रहना। फरिश्ते के पांव धरनी पर नहीं रहते, ऊपर कैसे रहेंगे? बुद्धि द्वारा। फरिश्तों को ज्योति की काया दिखाते हैं, तो जितना अपने को प्रकाश स्वरूप समझेंगे, प्रकाशमय तो चलते फिरते अनुभव करेंगे जैसे प्रकाश की काया वाले फरिश्ते बनकर चल रहे हैं।
हम्म,
फरिश्ता अर्थात अपनी देह भान का भी रिश्ता नहीं, देह भान से रिश्ता टूटना अर्थात फरिश्ता।
हम्म।
देह से नहीं, देह के भान से।
हम्म।
ये जीवन बहुत प्यारी लगेगी, फिर कोई माया भी आकर्षण नहीं करेगी।
यानी बाबा कहता है देह में रहते हुए अपने को लाइट स्वरूप और ट्रांसपेरेंट फरिश्ता मान के चलो, देह का भान न रहे। देह का कोई भी चीज़ से ऊपर रहेंगे तो बाबा कहता है मज़ा भी आएगा, शक्ति भी रहेगी और देह की कोई चीज़ आकर्षित नहीं करेगी। कभी फरिश्ते ने सोचा है मेरे बूट का डिज़ाइन क्या है, मेरी साड़ी का क्या डिज़ाइन है, मेरा ये क्या है, और वो फरिश्ता तो लाइट का होता है। बाबा कहता है अगर ऊपर जाना है तो ऊपर पहले ही तुम्हारी मंजिल है फरिश्ता, दूसरी तुम्हारी मंजिल है परमधाम, और नीचे देखना ही नहीं। अगर नीचे ऊपर होते रहोगे, उसको बाबा ने आवागमन कहा है, तो डामाडोल होते रहोगे तो बाबा ने कहा ना कि फिर तुम्हारी अवस्था भी कभी अच्छी होगी, कभी डामाडोल होगी, क्योंकि नीचे चले गए ऊपर आ गए, नीचे चले गए ऊपर आ गए। जो बार बार नीचे जाता ऊपर आता है वो किसकी निशानी होती? डूबने वाले की। आखिर एक दिन डूबते डूबते डूब जाता है, फिर उसको समझ में नहीं आता, बुद्धि बंद है कि भगवान के कहने पे मैं नहीं चला, भगवान ने मुझे वार्निंग दी नहीं चला, मुझे युक्तियाँ बताई, मदद करी, मैं नहीं चला, मैं में रहा कि मैंने तो कि सुधरना ही नहीं। किसी ने शिक्षा देने की कोशिश की तो भी बुरा लगा, मुझे ये क्यों शिक्षा दे रहे हैं, मैं तो संपूर्ण हो चुका हूँ। फिर ये हाल होता है।
बाबा कहते हैं हम अल्लाह के बगीचे के पुष्प हैं, इस स्वमान में रहो।
हाँ।
मैं रूहानी गुलाब बन सदा रूहानी खुशबू फैलाता हूँ।
हम्म।
पूछो,
हाँ।
सदा इसी स्वमान में रहो कि हम अल्लाह के बगीचे के पुष्प बन गए।
हाँ।
सबसे बड़ा स्वमान, इससे बड़ा स्वमान और कोई नहीं हो सकता।
हम्म। अब देखिए, लोग अपने घर के इर्द गिर्द फूल लगाते हैं तो भी आते जाते दिल खुश होता है। और स्वर्ग को कहा ही जाता है garden of Allah, garden of flowers, और नरक को कहा जाता है कांटों का जंगल। अब देखना ये है कि मैं मान लो मैं किसी भी रिट्रीट सेंटर में रहता हूँ, किसी भी सेंटर में रहता हूँ, तो क्या मैं पुष्प हूँ या मैं कांटा हूँ? तो कांटों के साथ मैं दूसरे को दुखी करने का मेरा काम है, या मैं मेरे को देखकर दूसरे को सुगंध आए, कोई गुण धारण करे। तो बाबा ने बहुत अच्छा बताया है कि अपने आप को भगवान के बगीचे का पुष्प समझ के चलो, कांटा समझ के नहीं चलो।
बाबा कहते गीत गाओ, वह मेरा श्रेष्ठ भाग्य।
हम्म। हम्म।
भोलानाथ से सौदा कर लिया और क्या चाहिए, कितना बड़ा सौदा किया।
हाँ।
तीनों लोक ही सौदे में ले लिए।
हाँ।
आज की दुनिया में सबसे बड़े ते बड़ा कोई भी धनवान हो, इतना बड़ा सौदा तो कोई नहीं कर सकता, इतनी महान आत्माएं हो।
हाँ। हाँ, कोई बाबा कहता सोचो कि तुमने कितना बड़ा और कितने जन्मों के लिए और कौन सी जगह के लिए सौदा किया। आज का बहुत धनवान होगा तो चांद में जाकर वहाँ प्लॉट खरीदने की कोशिश करेगा कि मेरे पास इतना धन है। भगवान कहता वो क्या है, तुम तो तीनों लोकों तीनों कालों के मालिक के साथ सौदा किया। इतना नशा चढ़े तो आपकी आँख कहीं डूबेगी दुनिया में।
फिर ब्राह्मणों का कर्तव्य खुशी का दान कर महादानी बनना।
हम्म।
जिसको खुशी देंगे वो बार बार आपको धन्यवाद देगा।
हम्म।
सेवा नहीं तो खुशी नहीं, इसलिए सेवा में तत्पर रहो।
हाँ।
रोज किसी न किसी को दान जरूर करो।
हम्म।
दान करने के बिना नींद नहीं आनी चाहिए।
हम्म। ऐसे कई भगत लोग होते हैं, वो दान, धन का दान किए बगैर भोजन नहीं करते, क्योंकि भगवान कहते हैं दान करना खुशी का साधन है, और तुम्हारे पास तो दान करने के लिए इतनी चीज़ें हैं कि दूसरे की लगन उससे लगवा सकते हो कि तुम भी दानी बन जाओ। तो बाबा कहते हैं ऐसे को नींद आनी चाहिए, अपनी खुशी खोना है।
हम्म।
नींद कैसे आएगी जब मैं और प्राप्ति कर सकता हूँ।
हम्म। तो बाप दादा के गले में कौन से बच्चे माला के रूप में पिरोए रहते हैं?
हाँ। हम्म।
जिनके गले अर्थात मुख द्वारा बाप के गुण, बाप का दिया हुआ ज्ञान, बाप की महिमा निकलती रहती, तो बाप ने सुनाया वही मुख से आवाज निकलता।
हाँ। हाँ।
ऐसे बच्चे बाप दादा के गले का हार बन गले में पिरोए रहते हैं।
हाँ, ये बाबा ने बताया है, ऐसे नहीं गले में परोए जाएंगे, वो बाबा की बाबा बाबा ही करेंगे, उनके गले से भी बाबा बाबा ही निकलेगा। बाबा के गुण, बाबा की महिमा, बाबा के अवतरण का समय, बाबा से प्राप्तियाँ, तो वो दूसरों को बोल रहे हैं। जब एक मुरली में बाबा ने कहा ना कि रुंड माला है, रुंड माला किसकी निशानी है? कि उसमें चेहरे दिखाए जाते हैं कि वो चेहरे जो कि भगवान ने, भगवान के मुख से भगवान का परिचय देते रहे।
वरदान है शांति की शक्ति से संस्कार मिलन द्वारा सर्व कार्य सफल करने वाले सदा निर्विघ्न भाव।
हाँ। हम्म। हम्म।
सदा निर्विघ्न वही रह सकता है जो सी फादर फॉलो फादर करता है।
हम्म। हम्म।
सी सिस्टर सी ब्रदर करने से हलचल होती है, इसलिए अब बाप को फॉलो करो, बाप समान संस्कार बनाओ तो संस्कार मिलन की रास करते हुए सदा निर्विघ्न रहेंगे।
हम्म। हम्म।
शांति की शक्ति से अथवा शांत रहने से कितना भी बड़ा विघ्न सहज समाप्त हो जाता है और सर्व कार्य स्वतः संपन्न हो जाते हैं।
हाँ, बाबा कहता है आपको मैंने बेसिक बात बताई हुई है कि शांति की शक्ति सबसे बड़ी शक्ति है। शांति की शक्ति से ही बाकी शक्तियाँ निकली हैं और आत्मा का स्वधर्म ही है शांत स्वरूप ओम शांति। फिर भी बाबा कहता है कि बच्चे जो हैं किसी भी समस्या का हल निकालने के लिए बुद्धि चलाते हैं, सोच चलाते हैं, और उससे क्या होता है कि जैसे खड़े पानी के अंदर आपको नीचे तह में पड़ी हुई चीज़ भी साफ दिखाई देती है, स्पष्ट साफ पानी में ज़रा सी हलचल होने से वो चीज़ सीधी दिखाई नहीं देती। तो बाबा ने इसलिए आज इस बात को फिर दोबारा से कहा है, दुनिया भी अभी आप देखेंगे आपकी कोई चीज़ गुम हो जाए, आप ज़्यादा सोचोगे आपको पता ही नहीं लगेगा वो कहाँ है, लेकिन आप थोड़ी देर के लिए शांत हो जाओ तो आपकी बुद्धि में ठक से आएगा वो चीज़ वहाँ रखी है। तो शांति की शक्ति हर काम में काम आती है। अब ब्राह्मणों का काम ही है शांति। और देवताओं के लिए बाबा ने क्या कहा है कि देवता बहुत कम बोलते हैं, इशारे से उनका काम चलता है और इशारे से भी ज़्यादा संकल्प से उनका काम चलता है। तो इसलिए शांति की शक्ति को धारण करने से जिस चीज़ में आप कमी महसूस करते हो कि भाई उससे तो मेरा बात करना बड़ा मुश्किल है, वो शक्ति भी आएगी, संस्कार मिलन में भी मदद मिलेगी।
इसीलिए हम लोगों ने ऑब्जर्व किया है, अनुभव किया है कि जब ट्रैफिक कंट्रोल होता है या जब हम हर घंटे एक मिनट साइलेंस में होते हैं, उस समय कई बातें ऐसी स्ट्राइक कर जाती हैं जो ज़रूरी होती हैं, तो इससे शांति की शक्ति।
हम्म, हम्म, हाँ, जो वैसे भूली हुए,
फिर जो संस्कार मिलन की बात बाबा ने कही है, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है।
हाँ, इसी से आएगी।
स्लोगन है, त्रिकालदर्शी वह है जो किसी भी बात को एक काल की दृष्टि से नहीं देखते, हर बात में कल्याण समझते हैं। ये थी मीठे बाबा की 21 मई 2017 की मुरली, जिस मुरली में हमने भाग्य को देखा, हम अपने भाग्य को कैसे बनाते हैं। आज का होमवर्क हमारा सेवा से संबंधित रहेगा और जो बाबा ने कहा कि हर आत्मा को, हर ब्राह्मण को कोई ना कोई आत्मा को दान ज़रूर देना है, ज्ञान दान। उसके बिना नींद नहीं आनी चाहिए। एक सप्ताह के लिए हम ये व्रत ले लें कि प्रतिदिन मैंने किसी न किसी को दान ज़रूर देना है। ओम शांति।